दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel education meet में कि शेयर्स को इशू करने के प्रोसेस में Journal Entries किस प्रकार की जाती है। दोस्तों प्रोसेस क्या होती है वो उसका थ्योरेटिकल पार्ट हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं, आप वो देख सकते हैं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि प्रैक्टिकली इसमें कैसे काम किया जाता है। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो। दोस्तों जैसा कि कल मैंने आपको बताया था कि एक कंपनी सबसे पहले अपना प्रविवरण पत्र यानी प्रोस्पेक्टस फॉर्म जारी करती है कि आइए आप हमारे कंपनी में आवेदन कीजिए और अपना पैसा लगाइए। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करती है, आवेदन करती है। तो आवेदन करने पर जो जो लोग आवेदन करते हैं उस कंपनी में, तो कंपनी में पैसा आएगा। आवेदन के साथ आवेदन राशि भी तो कंपनी मांगती है ना, तो आवेदन राशि मांगती है। तो सबसे पहले एंट्री की शुरुआत दोस्तों वहीं से होती है जब आवेदक कंपनी में आवेदन करता है यानी एप्लीकेशन देता है, हाँ भाई हम मैं आपके कंपनी के इतने शेयर परचेज करना चाहता हूँ, खरीदना चाहता हूँ, मुझे अलॉट कीजिए। तो दोस्तों वो एप्लीकेशन के साथ कुछ पैसा देता है, तो पैसा आता है कंपनी में, उसी चीज़ की दोस्तों सबसे पहली एंट्री होगी जो एप्लीकेशन के नाम पे हमारे पास पैसा आया है। तो दोस्तों वो एंट्री होगी bank account debit to share application account. Bank में हमारे पास पैसा आया है और किस नाम से आया है, एप्लीकेशन का पैसा आया है वो, तो उसका अकाउंट होगा share application account. Bank account debit to share application account. जो पैसा आया उस पैसे से हम वो एंट्री कर देंगे। इसके बाद दोस्तों क्या किया जाता है, मैंने कल आपको बताया, एप्लीकेशन आ गई अपने पास। अब मान लीजिए दोस्तों आप 100 शेयर ही अलॉट करना चाहते हैं, लेकिन आपके पास 150 शेयर के लिए आवेदन आ गया, एप्लीकेशन आ गई, तो आप जो 50 एप्लीकेशन ज़्यादा ही है उनका पैसा वापस लौटाओगे। तो उसकी जो एंट्री होगी दोस्तों वो कैसी होगी, वो ऐसी होगी दोस्तों share application account debit to bank, मतलब रिवर्स एंट्री। भाई पैसा आने की जो एंट्री की है वो तो ठीक है, हमने रिसीव कर लिया, हाँ हम इसको अलॉट करने वाले हैं, लेकिन जिनको रद्द करोगे ना आप, जिनको मना करोगे, जिनका पैसा लौटा गया, उसकी एंट्री रिवर्स हो जाएगी, share application account debit to bank account. तो दोस्तों यहाँ तक अपना काम पूरा हो चुका है। अब जो एप्लीकेशन आई थी जिन्हें हमें अलॉट करना है, तो दोस्तों अब हमारा काम होगा अलॉटमेंट करना। दोस्तों शेयर अलॉटमेंट के समय जो सबसे पहली एंट्री होगी वो दोस्तों ऐसी होगी, जो एप्लीकेशन फीस हमारे पास आई है उसको दोस्तों हम जो शेयर होल्डर है उसका पूंजी खाता बनाएंगे, मतलब जिसने एप्लीकेशन दी है उसका हम एक पूंजी खाता बनाएंगे और एप्लीकेशन की फीस को उस पूंजी खाते में ट्रांसफ़र करेंगे। तो उसकी कुछ एंट्री ऐसी होगी, share application account debit to share capital, मतलब जो एप्लीकेशन का पैसा हमारे पास आया था वो हमने उसके पूंजी खाते में ट्रांसफ़र कर दिया, ये उसकी एंट्री हो गई। दोस्तों हमने अब तक एप्लीकेशन रिसीव कर ली, उसका पैसा रिसीव कर लिया और उसको साझेदार के पूंजी खाते में ट्रांसफ़र कर लिया। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, हमें जिन जिन को अलॉट करना है उनका पैसा ड्यू करेंगे, मतलब मतलब दोस्तों जैसा मैंने बताया था, यदि एक सौ रुपये का शेयर है तो एक कंपनी उस सौ रुपये को कई टुकड़ों में मांग सकती है। जैसे मान लीजिए सौ रुपये में से बीस रुपये उसने एप्लीकेशन के टाइम मांग लिए, तो दोस्तों बाकी का अस्सी रुपये हो सकता है वो अलॉटमेंट के टाइम या फिर फर्स्ट कॉल और सेकंड कॉल के टाइम मांगे, टुकड़ों में, कुछ अलॉटमेंट के टाइम और कुछ कॉल्स के टाइम। तो अलॉटमेंट पर जो भी राशि मांगेगी वो कंपनी, वो ड्यू करनी होगी। मतलब जो शेयर होल्डर है उनको बताना पड़ेगा, हाँ भाई हम अब अलॉटमेंट की राशि मांगते हैं, वो आपकी ड्यू है, वो आप जमा कराइए। तो ड्यू करने की जो एंट्री होगी दोस्तों वो कैसी होगी? वो होगी दोस्तों share allotment account debit to share capital, share allotment account debit to share capital. दोस्तों ये ड्यू करने की एंट्री है, जो पैसा हम मांगना चाहते हैं वो ड्यू कर दिया हमने शेयर होल्डर के प्रति। अब दोस्तों अमाउंट ड्यू हो गया तो शेयर होल्डर क्या करेंगे, कंपनी को पैसा देंगे, अलॉटमेंट का पैसा देंगे जो भी उसने मांगा है, तो उसकी एंट्री वही, बैंक में पैसा हमारे पास आएगा तो उसकी एंट्री वही होगी, bank account debit to share allotment account, जो अलॉटमेंट का पैसा हमारे पास आया है। इसके अलावा दोस्तों मैंने आपको पिछले वीडियो में एक बात और बताई थी। क्या बताई थी दोस्तों? मैंने बताया था दोस्तों एक व्यक्ति ने 50 शेयर्स के लिए आवेदन किया, एप्लीकेशन लगाई, लेकिन कंपनी उसको 30 शेयर्स ही अलॉट कर पाई। तो दोस्तों उन जो 20 शेयर्स बाकी हैं उनका पैसा वो 30 शेयर्स में एडजस्ट कर लेगी। तो दोस्तों ये काम हम यहाँ पर करेंगे। अगर एप्लीकेशन की फ़ीस को बाकी के जो ज़्यादा एप्लीकेशन आ गए थे किसी के, उसकी फ़ीस को एडजस्ट करने की एंट्री यहाँ पर हम इस प्रकार करेंगे, share application account debit to share allotment account. जो शेयर एप्लीकेशन का ज़्यादा पैसा आया था उस आदमी का, उसने उसको 30 ही अलॉट किए हमने, 20 का जो ज़्यादा पैसा आया वो हमने इस प्रकार अलॉटमेंट में एडजस्ट कर दी, share application account debit to share allotment account. दोस्तों यहाँ पर एक कंडीशन है कि कई बार कंपनियाँ जॉइंट अकाउंट भी खोल सकती है, मतलब शेयर एप्लीकेशन अकाउंट का और शेयर अलॉटमेंट अकाउंट का, दोनों का एक जॉइंट अकाउंट भी खोला जा सकता है। ऐसा क्यों दोस्तों? क्योंकि दोस्तों आपस में दोनों भाई हैं एक तरह से। वो कैसे दोस्तों? वो ऐसे दोस्तों, शेयर एप्लीकेशन के बिना शेयरों का अलॉटमेंट नहीं हो सकता, और शेयर अलॉटमेंट तभी हो सकता है जब शेयर एप्लीकेशन मांगी हो। तो दोस्तों दोनों एक दूसरे के साथी हैं, इसलिए दोस्तों हम उनको कई बार जॉइंट अकाउंट भी बना लेते हैं। तो दोस्तों यदि जॉइंट अकाउंट बनाया जाता है तो उसकी एंट्री क्या होगी? सबसे पहली एंट्री जो होती है ना, तो वो एंट्री जैसा पैसा आने की, जो एप्लीकेशन पर पैसा आता है, वो एंट्री कुछ इस प्रकार होगी दोस्तों, bank account debit to share application and allotment account, bank account debit to share application and share allotment account, मतलब दोनों को कंबाइन कर दिया हमने, कुल मिलाकर बात ये है और कोई मतलब नहीं है।
इसके बाद यदि हम अलॉटमेंट का पैसा ड्यू करते हैं तो वही entry share application and allotment account debit to share capital account, मतलब कंबाइंड किया और कुछ भी नहीं किया। इसके अलावा जब अलॉटमेंट का पैसा हमारे पास आएगा तो उसकी एंट्री होगी bank account debit to share application and share allotment account. दोस्तों हमने एप्लीकेशन मांग ली और हमने उनको शेयर्स भी अलॉट कर दिए। अब सौ रुपये का शेयर था, बीस रुपये हमने मांग लिए थे एप्लीकेशन पे, मान लीजिए तीस रुपये हमने अलॉटमेंट पे मांग लिए। अब बाकी का पैसा क्या, बाकी के पैसे का क्या होगा, जो पचास रुपये बचे एक अंश पे वो क्या होगा? दोस्तों अलॉटमेंट के बाद जो भी राशि मानी मांगी जाएगी उसे दोस्तों कॉल्स कहा जाता है, यानी मांग पर राशि। Calls, first call, second call, third call, मतलब कितनी कॉल्स में मांगते हैं उस हिसाब से। दोस्तों मान लो एक ही कॉल में मांग लिया अपने सारा पैसा जो पचास रुपए एक ही बार में मांग लिया, तो वो फर्स्ट एंड फाइनल कॉल होगी। यदि दो किस्तों में हम मांगते हैं, जो पचास रुपये बचे हैं, पच्चीस पच्चीस मांगते हैं या तीस बीस कैसे भी मांगते हैं, तो first call and final call.
तीन में मांगते हैं तो first, second and final call.
इस प्रकार दोस्तों अलॉटमेंट के बाद जो पैसा मांगा जाता है शेयर होल्डर से उसे हम कॉल्स कहते हैं, डिमांड कहते हैं, मांग पर, मांग पर राशि। दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि एक डिमांड की राशि मतलब एक कॉल की राशि शेयर्स के अंकित मूल्य के 25% से ज़्यादा नहीं हो सकती। यदि सौ रुपये का शेयर है तो एक कॉल जो होगी वो पच्चीस रुपये से ज़्यादा नहीं हो सकती है दोस्तों। और दोस्तों दो कॉल्स के मध्य कम से कम एक महीने का टाइम पीरियड होना जरूरी है। तो दोस्तों जब भी हम अलॉटमेंट के बाद शेयर कॉल ड्यू करेंगे, वही काम करना पड़ेगा, ड्यू करना पड़ेगा जितना भी हमें पैसा मांगना है। तो वही ड्यू करने की एंट्री क्या होगी, share call account debit to share capital account. अगर दोस्तों ये फर्स्ट कॉल है तो दोस्तों हम लिखेंगे share first call account debit to share capital account. यदि सेकंड है तो सेकंड लिखेंगे, थर्ड है तो थर्ड लिखेंगे। अब दोस्तों शेयर कॉल का पैसा आएगा, पैसे आने के वही entry bank account debit to share call account. इस तरह दोस्तों दो तीन जितनी भी कॉल की जाएगी उस प्रकार से हम share first call share second call के नाम से Journal Entries कर देंगे। तो दोस्तों ये हमारा वो पार्ट पूरा हुआ जब एक सामान्य परिस्थिति में शेयर्स को अलॉट किया जाता है। मतलब शेयर होल्डर से हमने जितना पैसा मांगा सभी ने दे दिया, कोई बकाया नहीं है, कोई ड्यू नहीं है, ये उस कंडीशन की एंट्रीज कंप्लीट हुई हमारी। लेकिन दोस्तों यह जरूरी थोड़ी है कि सभी शेयर होल्डर्स ने पैसा जमा करा दिया हो, किसी का बाकी भी रह सकता है, कोई किसी कारण नहीं चुकाया हो, तो दोस्तों वो भी चीज़ यहाँ पर होती है। हालांकि हम उन्हें चौदह दिन का समय देते हैं यदि कोई राशि वो नहीं चुका पाता है, लेकिन दोस्तों हो सकता है वो चुका ही नहीं पाया हो, तो उसकी भी दोस्तों कुछ एंट्रीज होती है। और दोस्तों यह भी हो सकता है कि किसी शेयर होल्डर ने अग्रिम यानी एडवांस में ही वो पैसा चुका दिया हो किसी कॉल का या कोई अलॉटमेंट की राशि का, ऐसा भी दोस्तों हो सकता है। तो इस कंडीशन में कौन-कौन सी एंट्रीज की जाती है, वो हम आने वाले वीडियोज़ में देखेंगे। और दोस्तों जो आज हमने पढ़ा है उसका एक प्रैक्टिकल सवाल भी देखेंगे। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो समझ में आया हो। दोस्तों वीडियो यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। और दोस्तों एक बात और, यदि आपको किसी भी चैप्टर के प्रैक्टिकल सवालों का वीडियो चाहिए तो दोस्तों आप उस चैप्टर का कमेंट में नाम लिखें, ना कि आप ये बोले कि सर चैप्टर वन चैप्टर टू समझ में नहीं आ रहा, ये पढ़ा दीजिए, चैप्टर वन पढ़ा दीजिए। ऐसे दोस्तों कन्फ्यूजन होता है। आप दोस्तों उस चैप्टर का नाम लिखिए कि हाँ सर हमें ये चैप्टर चाहिए, इस चैप्टर का हमें प्रैक्टिकल सवाल बता दीजिए, ताकि मैं वही चैप्टर दोस्तों पढ़ा सकूं। ऐसे दोस्तों आप यदि बिहार से हैं, यूपी से हैं, राजस्थान से हैं, तो अलग-अलग किताबें हैं, बुक्स हैं, उनका सब जगह दोस्तों जरूर थोड़ी कि एनसीईआरटी ही हो, तो इसी कारण दोस्तों कन्फ्यूजन ना हो, इसलिए आप चैप्टर का नाम लिखिए हमेशा। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, धन्यवाद।